ब्रो यह पार्वसाना कितना बैट सीन होगे हैं यह महंगाई की वज़ा सी यह नो जो फूर टाइप लोग है जो खरीव टाइप सोते हैं यह तो बुकल तबाह हो जाएंगे ब्रो अब अब जान बूच के महंगाईया करते हैं चोरी ब्रो सबसे पहले चीज़ आती है जीडिपी एक मुल्की मझमूई दाखली पैदावार को कहते हैं यानि एक मुल्क में जितना ही बिजनिस होता है उसका टोटल साइज फिर आता है बैलंस ऑप पेमेंट वो अमाउंट है जो आपकी इंपोर्ट यानि दरामदाग और एक्सपोर्ट की चीज़ें बेची हैं और 15 डॉलर की चीज़ें खरीदी हैं तो आपका बैलंस ऑफ पेमेंट वह माइनस फाइब फिर आता है डेट टू जीडिपी रेशो यानि एक मुल्की कुल सराना पैदावार के मुकाबले में वो टेक्स जो आप लोग यानि के अवाम हकूबत को द अरे शरमीला भाजी आपको क्या हुआ है अरे तू कि असर्थ बाग दिखा रहे है यह जो पेट्रोल इतना महिंगा हुआ है इसका इन तब तैक्स है का तालोग बेरी बात सुने है पाकिस्तान में इस वग पेट्रोल पे टेक्स की शराब बाकी मुमालिक से कम है दुनिया क 110 मुमालिक में से 140 मुमालिक में पाकिसान से ढादार टेक्स ले आता है पेट्रोल के उपर और जिन मुमालिक में पाकिसान से सस्ता है वह अपना देल खुद नुकालते है अब önce इंटरनाशनल मार्केट में तेल की कीमत बढ़ रही है और हम अपना ज़ाद है तर टेल ड सबसे बहले बात करते हैं balance of payment दुनिया भर की trade डॉलर में होती है हम साना जितना डॉलर कमाते हैं उससे कहीं जादा डॉलर हम खर्च करते हैं अब अगर मार्केट में डॉलर की कमी होगी तो डॉलर का rate तो बढ़े गई तो डॉलर तो महेंगा हो गई तो अगर आप भी हचे पाकिसानी होने का सबूत देना जाते हैं तो उन्हें टेलर चोड़े हैं और अपना हैं यंग्स चॉको बलेज तो क्या करें हम भुके मर जएं तो बाजी में पाकिसान पे फोकस करें और अगर वो चीज पाकिसान में नहीं बनती तो इंडस्ट्री लगाएं और बनाना स्टार्ट करें हकूमत ने इसलिए इंपोर्टेट अश्या पे टेक्स लगाया ताकि लोकल प्रोड़क्शन को उसका फाइदा हो सके लेकिन वो कैसे? इसको समझने का असान तरीका ये है कि अगर आप सोर्पई की ज्युटेला खरीते हैं तो पांच रुपए स्टोर वाले को जाता है पांच रुपवए इंपोर्टर को जाते हैं और बाकी नव्रे पाकिसान से बाहर जाता है अब अगर यही चीज पाकिस्तान में बनना शुरू हो जाए तो हो सकता है शुरू में उसकी कीमत 120 रुपे हो लेकिन हकूमत ने इसलिए इंपोर्टेट अश्या पे टेक्स लगाया ताके लोकल प्रोडक्शन को फायदा हो और वो प्रोडक्शन स्टार्ट कर सके यह सारी बात तो आपकी ठीक हैं लेकिन यह घरीब लोगों का क्या होगा यह तो महंगाई में खराब हो जाएंगे अब ही देख लेते हैं देखा जाये तो हाँ जरूरी अश्या की कीमते बड़ी हैं लेकिन इससे कही जादा इजाफा इंपोर्टेट वुट्स पे देखा गया अब वक्त आ गया कि हमें गोर करना होगा हमारी नीच और वॉंट्स के नीच वो चीज़े हैं जो हमारे जिंदा रहने के लिए हमें चाहिए कि हम अपटी तमाम वॉंट्स कंट्रोल करें जो हमारा पैसा हमारे मुल्क से बाहर लेकर जाती है ने ने और मेरे चाचु कह रहे थे कि इसाप एक फूदी साज़िश है कि आएमेफ के लोग में गाई करके हमारा तारा पैसा लूटना चाते हैं आएमेफ का मतलब जानते हो इसराहिली मरतिनरी पार्ड्ट्स यकिनी आदा तू कर ले आएमें आपको समझाओं आज इसको सम है और उन्हें ने मजीद कर्जा लिया ताकि इस बात वो तुम लोगों को कारूबार लगा के दे सके ताकि आप लोग पैसे कमा के कर्ज वापिस कर सके लेकिन इस बार फिर सारा कर्स आयाशी में लगए और फिर आये तुम्हारे दुबाई के चाचु अब भूदा को तु को तो कंट्रोल कर नहीं सकती लेकि मेंगाई के जरिये वो तुमारी फजूल खर्ची को जरूर रोक सकती है चलो यह तो ठीक है पर मेंगाई तो समझ में आगी है पर मेरे चाचु कह रहे थे कि यह जो चौदरी साल मेरा मतलब जो आई मैफ है यह लोग तेके बदमश करते ह तो मेरे बाई जब आपको लोन माफ तो नहीं कर देता ना इसी तरह अगर आप आई मैफ से करदा लेंगे तो आई मैफ आपस जरूर लेगा और करदा वापिस तब होता है जब आप उनके पैसे को ठीक से इस्तमाल करें मिसाल के तोर पर इंडिया आखरी दफ़ा नाइटी नाइटी वन में आई मेफ के बाद गया और उसके बाद उनके एकॉनमी का वही हाल हुआ जो आज हमारा हाल है उनकी करंसी 80% डिवैल्यूएट होगी और इसके बाद उनने अपनी मार्केट को लेबरेट किया हाँ शुर लेकिन अब हम सब को एक होकर पाकिस्तान को बचाना है ये यूथिये और पटवारी वाली बहस से आगे जाना है गवर्मिन्ट से पूछका जरूर करनी है लेकिन इसके साथ-साथ हमें ये समझना होगा कि पाकिस्तान के असल मसाइल के हैं और हम ऐसा क्या कर सकते हैं ताकि ह पाकिस्तान के नहीं तो पाकिस्तान का कुछ नहीं हो सकते। पाकिस्तान जिन्दाबाद।